आज हम अपने अध्यान को उन दो व्यक्तियों से आरम करते हैं जो इश्यू का अनुसरन करने के लिए अनुमती मांगते हैं जैसे कि इश्यू उस पार जाने की त्यारी करते हैं एक मनिश उसके पास आता है जिसे हम मतिर चिसु समाचार उसके आठा ध्याय के उनिस पद में पढ़ते हैं और किसी शास्त्री ने आकर उससे कहा गुरू जहां कहीं तु जाएगा मैं तेरे पीछे चलूँगा मित्र समाचा यदर शास्त्री जवान व्यक्ति रहा होगा क्योंकि एक वुजर्ग व्यक्ति इस टरीके से वेहार नहीं करेगा यदर शास्त्री भी उस भीड में था और निरने के साथ खिलhnlich कर रहा था कि उसका अनुसरन करें या अनुसरन ना करें वह नहीं जानता था कि क्या करना चाहिए तब उसने देखा कि इशु दूसरे तरफ जाने की त्यारी कर रहे हैं प्रभू और उसके शिशे नाओं की ओर बढ़ रहे हैं और उसे अपने मस्तिक्स में जल्दी निरने लेना था, इसलिए वा भीर से बाहर निकल कर आया, और इस पष्ट रूप्स से प्रभु के सामने गिर कर कहा, जहां कहीं भी तू जाएगा, मैं तेरे पीछे चलूँगा। शाष्ट्री ने अपना निरने ले लिया, प्रभु ने उसकी ओर देखा और उससे खुल कर और सरल्ता से कहा, जिसे हम मतिर चिसु समाचार आठा ध्याय के बीस पद में पढ़ते हैं। ईश्व ने उससे कहा, लोमणियों की मांदे और आकाश के पक्षियों के घोसले होते हैं, प्रन्तु मनुष्य के पुत्र के लिए सिर रखने क्यों भी कहीं अस्थान नहीं है। इस तरह कहा होगा, मेरा अनुसरन करने के लिए तुम्हें कुछ कीमत चुकाने पड़ेगे। हमें यह नहीं बताया गया है कि इस जवान व्यक्ति ने उसका अनुसरन किया या नहीं। मैं हमेशा महशूस करता हूँ कि उसने किया। मैं सोचता हूँ कि जब नाव को पानी से बाहर खीचा गया तो वहाँ यह जवान व्यक्ति उस नाव में था। जिसने प्रभू के लिए नीरने लिया। हम मतिर चिसु समाचार आठा ध्याय उसके 21 पद में आगे पड़ते हैं। उसके चेलों में से किसी ने उस से कहा प्रभू पहले मुझे अन्मति दे कि मैं जाकर अपने पिता को दफन करूँ। यहाँ पर एक जवान व्यक्ति है जिसने प्रभू का अनुसरन करने का फैसला लिया प्रणतुवा पहले अपने पिता को दफनाना चाहता है। इस घटना को बहुत ही गलत तरीके से समझा गया है। हमारे अंदर ऐसा विचार आता है कि उसका बुढ़ा बाप मर गया है और परिवार उसके दफनाने के प्रक्रिया के लिए उसका इंतिजार कर रहे हैं या त्यारिया हो रही है। जब वह उत्तर देते हैं तो ऐसा लगता है कि हमारे प्रभू बहुत कठोर हैं। गटना को बताते हैं जहां पर वह एक अर्भी को मार्ग दर्शन के लिए लेना चाहते हैं। उसने उसे बताया कि वह कहां जाना चाहता है और एक जवान ब्यक्ति के बारे में बताया गया कि वह जवान एक निश्चित गाउमें मिलेगा जो एक बहुत ही अच्छा मार्ग दर्शक होगा। जिससे कि आप उसे देख कर खुस हो जाएं। वास्ताव में वह जवान अर्भी था। अर्भी का क्या मतलब था। कि वह अपने पिता को नहीं छोड़ सकता है क्योंकि उसे अपने पिता की देखभाल उसके मरने तक करनी है। पिता की जिम्मेदारी पुत्र की थी। जिससे ने यह कहा। गई और उसने अच्छा काम भी किया। जब वह कई वर्षों के बाद घर लोटी तो उसने अपने पिता को पुन्ता आसहाय पाया। वहाँ पर कोई नहीं था जो उसकी देखभाल करता। और वह बेटी को कोश रहा था कि उसने उसे छोड़ दिया है। और उसे मसीही नहीं बन पाने के लिए भी उसे कोश रहा था। उसकी पिता ने मसीह के लिए कभी भी निरने नहीं लिया। इसलिव घर में रुख गई और उसकी देखभाल कर आराम और संगती देती रही। बुढ़ा व्यक्ति इस सेवा के दौरवास्तों में हिल सा गया। और इस समय के दौर दे या ना दे। हो सकता है कि उस प्रकार की इस्तिती इस जवान व्यक्ति के साथ हो जिसके बारे में मती हमें यहां पर बताते हैं। आगे हम देखेंगे कि इशु गलील की जहील में आंधी को शांत करते हैं। मतीर चिसु समाचार आठा ध्याय उसके 23 पद में हम पढ़त कार प्रकृती के लिए एक महत्व रखता है। यहां पर प्रविश्य के सामर्त का प्रदर्शन किया गया है। और मैं विश्वास करता हूं कि आदम के पास भी वही सामर्त उसके पाप में गिरने से पहले था। अब हम इसे प्रविश्य में देखते हैं। अंतिम आदम में इस प्रभुत्व का प्रगटी करन है हम मतिर चिसु समाचार आठा ध्याय उसके चोबिस पद में आगे पढ़ते हैं जहां पर लिखा हुआ है और देखो समुंदर में एक बड़ी आंधी उठी जिससे की नाव लहरों से ढग गई प्रन्तुवा सो रहा था मित्रो यह कोई साधारन तुफान नहीं था हमने परिक्षा की घड़ी में देखा था कि शैतान थोड़े समय के लिए उससे छोड़कर चला गया था प्रन्तु जादा समय के लिए नहीं मैं सोचता हूँ कि यह तुफान वास्तव में शैतान की ओर से था यह प्रभु इश्व को नास करने की एक कोशिश थी आप ध्यान दिजे कि हमारे प्रभु सो रहे थे यह एक बहुत ही मानुवे दृष्य मती हमें देते हैं इश्व इतना अधिक ठक गय थे कि तुफान में भी वे सो रहे थे यह कुछ और भी प्रगट करता है वे तुफान में भी सो सकते हैं जबकि मैं नहीं सो सकता मैं तुफान के समय में थोड़ा भैवित होता हूँ और शिश्यों का भी यही हाल था हम मती उसके आठ अध्या के 25 पद में आगे पड़ते हैं जहां पर लिखा है वे उसके पास आए और उन्होंने यह कह कर उसे जगाया प्रभू हमें बचा हम नाश हुए जाते हैं उनके पास कितना थोड़ा विश्वास था आप ध्यान दिजिए कि वह परिस्तिती को कैसे संभालते हैं मती आठ अध्या उसके 26 पद में लिखा हुआ है उसने उनसे कहा हे अल्फ विश्वासियों तुम इतने भैभित क्यों हो तब उठकर उसने आंधी और समुद्र को डाटा और पूंता शांती चा गई हम देखते हैं कि उसने शिश्यों को उनके विश्वास की कमी के कारण डाटा और तत्पश्चात तुफान और समुद्र को डाटा लूका भी शब्द डाटा का उप्योग करते हैं उसने लहरों को शांत कर दिया जैसे हम कुत्ते के थूथन में रसी बानते हैं और तुफान बिलकुल शांत हो गया यत्पिया सच है कि इस समय इन मनुश्यों ने बहुत थोड़ा विश्वास का प्रदर्शन किया एक दिन आया जब उनके छोटे से जीवन में तुफान का उत्पीडन तूट पड़ा और मैं कोई भी लेक नहीं पाता जिसमें उनमें से कोई चिलाया कि क्या तुझे चिंता नहीं कि हम नाश हुए जाते हैं इसके अलावे हम प्रेजितों की काम उसके चारा ध्याय उसके 29 पड़ में पड़ते हैं कि उन्होंने कहा अब हे प्रभु उनकी धमकियों के देख और अपने दासों को या वरदान दे कि तेरे वचन को पून निर्भैता से सुनाए या उनके लिए महत्पून था ओह हम कैसे उस प्रकार के सहस और भरोसे को इन दिनों में प्राप्त कर सकते हैं जिसमें हम रहते हैं यहाँ पर ध्यान दीजे कि तुफान को शांत करने के चमतकार के द्वारा अपने शिश्य को उपर एक गहरा प्रभाव डाला है हम आगे मतिर चिसु समाचार आठा ध्याय उसके 27 पद में पढ़ते हैं और वे विश्मित होकर कहने लगे यह कैसा मनुश्य है कि आंधी और समुन्द्र भी इसकी आगया मानते हैं वह जो नीती देता है वही इसे लागू और शक्रिय कर प्रदेश्य भी कर सकता है आगे हम देखते हैं कि इस दो गदरेनियों के अंदर से दुष्ट आत्मा को निकालते हैं जो छाटव चमतकार और आश्यर चकित करने वाला है हम लोग इसके वर्णन में नहीं जाएंगे प्रन्तो यह दुष्ट आत्मा को निकालने से संबंदित है हम मती आठा ध्याय उसके 28 पत को पढ़ते हैं और जब वह दूसरी ओर गदरेनियों के प्रदेश में पहुँचा तो दो मनिश्य जिसमें दुष्ट आत्माय थी कबरों से निकल कर उससे मिले वे इतने उग्र थे कि कोई भी उस मार्ग से नहीं निकल सकता था यहाँ पर हम देखते हैं कि इस शुग गदरेनियों के प्रदेश में है जैसा कि आज भी इसे पुकारा जाता है जो लोग यहाँ पर रहते थे वे गाद गोतर से थे पुराने नियमें जब इस्राइलियों के बीच में जमीन का बट्मारा हुआ तो गाद गोतर यर्दन नदी के गलत शेत्र में बस गया उन्हें क्या हुआ? वे सूरों का विवशाय करने लगे जो कि यहुद्यों के लिए ऐसा करना उचित नहीं था एक बार जब आप परमिश्वर की आग्या का उलंगन करते हैं तो अगली बार आग्या नहीं मानने से अधिक परशानी नहीं होती है पहले से ही आप उसकी इक्षा और मार्क से हट कर चल रहे हैं इसलिए जब ईश्यों ने उस प्रदेश में प्रवेश्य किया तो उसका सामना दो मनशियों से हुआ जो दुस्ट आत्मा से ग्रशित थे कहीं पर इसका अनुवाद शैतान भी किया गया है जो सही नहीं है सही अनुवाद दुस्ट आत्मा ही है ये मनिशे बहुत ही खतरनाक थे जो दुष्ट आत्मा से ग्रशित थे हम मतिरचेसु समाचार आठ अध्याय उसके 29 पद में आगे पड़ते हैं जहां पर लिखा हुआ है और देखो उन्होंने चिला कर कहा हे पर्मेश्वर के पुत्र हमारा तुझ से क्या काम क्या तुँ यहां हमें समच से पहले यात्ना देने आया है यह चमतकार एक आश्चर जनक शित्र को खोलता है जिसके बारे में हम दुर्भागय वश बउत थोड़ा ही जानते हैं इस चमतकार के महतों को समझना हमारे लिए कठीन है क्योंकि हम दुष्ट आत्मा के बारे में अधिक नहीं समझते या समझ की कमी के कारण मैं व्यक्तिगत रिती से विश्वास करता हूं कि चमतकार में दुष्ट आत्माओं का शामिल होना ही एक बड़ा चमतकार है जिसे उसने किया हम्मती आठा ध्याय उसके 30 और 31 पद में आगे पड़ते हैं कुछ दूरी पर बहुत से सूरों का एक जुन चर रहा था दुष्ट आत्माओं उससे यह कह कर विंति करने लगी यदि तू हमें निकालना चाहता है तो हमें सूरों के जुन में भेज दे मित्रों किसी कारणवर्द दुष्ट आत्मा चाहते हैं कि उन्हें शारिरिक भौतिक वास्तविक्ता मिले ऐसा लगता है कि उन्हें भौतिक वस्तु बनने के बारे में चिंता थी वे शूरों के जुन्ड में बसने के लिए भी संतुष्ट थे हमती आठ अध्या उसके 32 पद में आगे पड़ते हैं उसने उनसे कहा जाओ और वे निकल कल सूरों में समा गई और देखो वा पूरा जुन्ड वेक पूर्वक ढालू किनारे से समुन्दर में जा पड़ा और डूब मरा सूरों के जुन्ड को दुष्ट आत्मा से ग्रशित होकर रहने के वज़ाए मरना ठीक लगा मानो जाती थोड़ा इससे भिन है आज बहुत से लोग दुष्ट आत्मा से ग्रशित या पीडित है मुसा इलियाह सच्चे रूप में अलोकिक सामर्त का प्रदर्शन हमें दिखाते हैं और प्रविश मसी के समय में आज लगता है कि हम ऐसे वातावरन में बढ़ रहे हैं जहां हम अधिक से अधिक दुष्ट के शक्तियों का प्रदर्शन देखते हैं हमारे बारे में इसके बहुत से प्रमान है बहुत से उधारन है और उन सब को पहचाना कठीन है और हमेशा ये खत्रा बना रहता है कि आप नौ पर जा रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं विश्वास करता हूँ कि फलना व्यक्ति दुष्ट आत्मा से ग्रशित है हमें ऐसे करने से साउधान रहने के आउशकता है क्योंकि यह डाइनों की खोज करने के जैसा है फिर भी बहुत से लोग हैं जो आज भी दुष्ट आत्मा से ग्रशित हैं कई वस पूर्व जब मैं महावी दैला में पढ़ता था तब असंतलित मनोविज्ञान की पद्वी प्राप्त करने की मैंने कोशिश की एक ब्यक्तिय ऐसे लोगों के बेश में काम करता था जिसे मैं जानता था ओँ मसीही था और एक डाक्टर था और उसने बताया कि वहां की लोगों की देख भाल करना कितना कठिन है लोग दुष्ट आत्मा से ग्रशित होते हैं जिसमें शैतानी शक्ति का प्रभाव रहता है या एक मज़दार बात है कि या दुष्ट आत्मा कैद में नहीं रहना चाहती थी वे कुछ निश्ची दुष्ट आत्मा के कैद होने के बारे में जानती थी जो गिराय गैश्वर्ग दूत हैं जैसा हम यहुदा की पत्री में उनके विश्चे में पाते हैं ये दुष्ट आत्मा उस संसार में अपने आपको कारियानिवित कराना चाहते थे हम मतिर चिसु समचार उसके आठा ध्याय और तैंतिस और चौतिस पद में आगे पढ़ते हैं चरवाहे भाकर नगर में गए तथा दुष्ट आत्मा ग्रस्त मनुष्यों पर जो कुछ बीता था तथा इसी के साथ साथ सारा हाल कह सुनाया और देखो सारे नगर के लोग निकल कर इशु से मिलने आए और जब उन्होंने उसे देखा तो उससे विंती की कि हमारे प्रदेश से बाहर चला जा यह निश्चित रूप से वेंग्यात्मक है है की नहीं इन लोगों को इशु से बढ़कर अपने सूर चाहिए थे मेरा विश्वास कीजे कि यह गदरेनियों के लिए कोई अनूठी बात नहीं थी आज भी बहुत से लोग हैं जो इश्चित मसी से बढ़कर अपनी सूरों को प्रात्मिक्ता देते हैं मित्रों यहाँ पर अध्याय आठ समाप्त होता है प्रन्तु हम अपने अध्याय को जारी रखते हुए अध्याय नौ में प्रवेश्च करेंगे इस अध्याय में इश्व और च्छ चमतकार करते हैं मती को बुलाते हैं और फरिशियों के साथ तर्क करते हैं और गलेल में अ सक्रिय करने का सामर्थ है जिसे उसने शूनिस्चित किया है और जो अध्याय हमारे सामने है उसी विचार को निरंतर आगे बढ़ाता है हम उसे शारिक चंगाई करते हुए देखते हैं एक है जिसका मैं एक अलोकिक वर्गी करन करता हूं मिर्तकों का जी उठना और आत्मिक चमतकार एक दुष्ट आत्मा को बाहर निकालना है आगे हम देखते हैं कि इशू वापस कफनहों में आते हैं हम मतिर चिसू समाचार नव अध्याय उसके एक पद में इस प्रकास से पढ़ते हैं लिखा है वह नव पर बैठ कर पार गया और अपने नगर में आया इशू न एक लकवे के मारे हुए को खाट पर लिटा कर उसके पास लाए इशू ने उनका विश्वास देखकर उस लकवे के रोगी से कहा मेरे पुत्र साहसरक तेरे पाप शमा हुए हमें मरकुस रचिसू समाचार में इस घटना का वनन मिलता है मरकुस हमें बताते हैं कि कैसे इस व कि तीन पद में आगे पढ़ते हैं और देखो शास्त्रियों में से कुछ आपस में कहने लगे यह तो परमेश्वर की निंदा करता है। चल और फिर वे उसका उतर नहीं दे सके। प्रन्तो यदि वे उसका उतर देते तो इस प्रकास से कहते ठीक है हमारे लिए एक जितना महान है दूसरा भी उतना ही है। तब हम मतिरचिसु समचार नौ अध्या उसके छे और सात पद में आगे पढ़ते हैं। जब लकवा से पेड़ित व्यक्ति उठा और चला तो इसका मतलब हुआ है कि जो उसे चला सकता था वह उसके पाप को भी शमा कर सकता था। मेरे प्रिय मित्र मैं और आप पाप शमा नहीं कर सकते हैं। केवल प्रविशु ही है जो ऐसा कर सकता है। और जब कि हम पापों को शमा नहीं कर सकते हैं तो हम मनिश्य को भी नहीं चला सकते हैं। शैतान एक धोखे बाज है और हमें उन चंगायों के बारे में जाज परताल करना चाहिए जिसके बारे में आज हम सुनते हैं। आए हम पर मिश्वर के मार्ग में ना आएं। जिसे वह करता है और आए हम इस बात को स्पस्ट करें कि वही महिमा पाए। हम आगे देखते हैं कि इश्यू मती को बुलाते हैं। हम इसे मतिर चिसु समाचार नौ अध्याय के नौ पद में पढ़ते हैं। जहाँ पर लिखा है जैसे ही इश्यू वहां से आगे बढ़ा उसने मती नाम के एक मनुश्य को चूंगी की चौकी में बैठे हुए देखा और उसने उससे कहा मेरे पीछे आ वा उठा और उसके पीछे चल दिया। मती सिर्फ एक पद के साथ अपने बुलावे के विश्य में बता कर शलिंता के साथ आगे बढ़ता है। उसके 10 और 11 पद में पढ़ते हैं जहां पर लिखा हुआ है। संत लोग हैं जो इसी प्रकार का विचार रखते हैं। पापियों को रातरी भोज पे बुलाना तकलीब देह नहीं है क्योंकि वे ही लोग है जिन तक मसी के लिए पहुँचना है। मित्रोपापियों के साथ थोड़ा संपर्क रखना हमारे लिए आवशक है। मतिर जिसो समचार नौ अध्या उसके बारपद में आगे पड़ते हैं। जहां पर लिखा हुआ है प्रन्तु जब उसने यह सुना तो कहा भले चंगों को वैद के आवशकता नहीं प्रन्तु बिमारों को होती है। इश्व एक महान वैद हैं वा मानव जाती को उनकी मुल समस्य अर्थात पाप से चंगाई देने के लिए आए हैं। यह हमारे बहुत से छोटे मसीह समू हैं जो अपना प्रिती भोज और मेल मिलाब की सभा रखते हैं। और उधार नहीं पाए हुए लोगों को आमंत्रित नहीं करते हैं। उनसे कहना चाहिए यदि उधार नहीं पाया हुआ व्यक्ति वहां आता है तो अधिकतर मसीही उन्हें दूर रखते हैं। क्या मैं आप से कहूँ। मैं सोचता हूँ कि कुछ लोग जो मसीही समु कहलाते हैं, वे अपने अस्तित्व में और जिस प्रकार वे एक दूसरे से मिलते हैं, पापी है। और हम आगे मती इसके नव अध्याय उसके तेरा पद में पढ़ते हैं, जहां पर लिखा हुआ है, प्रन्तु जाओ और इसका अर्थ सीखो, मैं बलिदान नहीं पर दया चाहता हूँ, क्योंकि मैं धर्मियों को नहीं प्रन्तु पापियों को बुलाने आया हूँ। मित्रो मती यहां पर पुनह, पुराने नियम से होशे, उसके छे अध्याय के छे पद का उद्रन दे रहे हैं। मतीर चिसु समाचार नौ अध्याय उसके 14 पद में इस प्रकास से लिखा हूआ है। तब यहुना के चेले उसके पास आकर कहने लगे, क्या कारण है कि हम और फरिशी तो उपवास करते हैं, प्रन्तु तेरे चेले उपवास नहीं करते। यहुना के शिष्य इशु मसी को देख रहे थे जो भी हो। इन लोगों में से कुछ लोग मुलता यहुना के ही शिष्य थे। हम अंद्रियास और फिलिप के बारे में जानते हैं कि वे थे, वे यहां आये और इशु मसी का अनुसरन करने लगे। और यहुना के दूसरे शिष्यो ने कहा देख यहां पर कुछ हो रहा है, वह जो हम करते हैं उससे थोड़ा भिन है और हम अचम्बित होते हैं कि ऐसा क्यों। वह थोड़ी ही देर में हमारे मध्य में होगा और जैसा यहुना ने कहा था वह आ गया। अब हमारे प्रभु एक महांत सिधान्त को घोशित करने और सत्य को प्रगट करने जा रहे हैं।